जेड़ा मुखमंत्री पार्लमेंट दे वेचल ग्यारा बजे नशे थी हालत जी आंदासी ओहुन सूबा चला रहे हैंगा सर्थ मुखमंत्री का नशे से ये हिसाब हो गया तो स्टेट क्या क्या हिसाब होगा आप सोचिए दस महीनों में क्या होया साल उफ्टैंजा की फ्लाइड ने ओफ्लोड कर दिया क्योंकि उस नशे की हालत में मुखमंत्री थे कि चड़नी पाए ग्यारा बजे क्या खापी के आते थे आसपास के सारे बोलते थे हमारी सीट बगल दो पूरी वेब सीरीज देखने के लिए डाउनलोड करें स्टेज अब दो हजार पंद्रा चे हो जी चीजा पंजाब चे हुयां जेड़ा कोई पंजाबी ना बरदाश्ट कर सकदा सी ते ना करन बारे कदे सोच सकदा सी सा आज साथे सुबे दा मुखमंत्री छे मिने दस मिने पहले उत्थे बैठे आ हुंदा सेगा साथे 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 सीट बदल दो जेड़ा मुखमंत्री पार्लमेंट दे वेच ग्यारा बजे नशे दी हालत चीजा अंदा सी ओहुन सूबा चला रहा है गा सार सार तुसी पूलेनी होगे कि आई जट पहली बारी बन्या सी साथ जट पहली बारी एत्थे आया सेगा थ्वानू बिटू जी थ्वानू क्यों मुर्चा लागरी आने मैंनों पता है थ्वड़ा मेली सेगा लेकिन जेड़ा कर ले उन्हों तो तुसी भी निनकार सकते साथ पारलिमेंट की विडियोग्राफी चार देन पहले हमने जवानों को उनको नमन किया जिनोंने अपनी शहादत देती इस पारलिमेंट की सुरक्षा के लिए तो वो हमारे मुखमंत्री जो हैं उन्होंने MP बनके तो पूरे पारलिमंट की विडियोग्राफी बाहर से लेकि अंदर तक कराई ताकि किसी को जो नहीं पता लगे हमारे देश के उदर दुश्मन बैठे होई उनको अच्छी तरह से पता लग जाए कहां से अंदर जाते हैं कहां से बाहर जाते हैं और इसलिए स्मीकर साब ने एक पूरा सेशन उनको बाहर का रस्ता दिखाये था ये कमिटी बनी थी महताब जी उसके मेंबर थे और पूरा उनका सेशन बाहर ने थे ये तो उनकी सोच थी ये तो उनकी समझ थी ग्यारा बजे क्या खापी के आते थे आसपास के सारे बोलते थे हमारी सीट बदल दो सार जब बोलते थे लोग आके इदर बैठे होएंगे पहलवान जी कहीं पे जाके उनको सुंगते थे कि यह क्या रो ये तो हलात हैं सर उसके उपर बिचारे के दो सुपर मुख मंतरी बैठे होई हैं उन्हों ने तो चलो अपनी शादी ब्याह कराई तो जो क्या फ्राद नसा नहींगत तो क्या है मैं उसी के उपर तो बोल रही हुँ कि नशे से इंसान का क्या हो रहा है मुख मंत्री का नशे से ये हिसाब हो गया तो स्टेट क्या हिसाब होगा आप सोचिए दस महीनों में क्या होया साथ दस महीनों में नशों से ये हालत हो गया है कि आज सडकों के भी लिखा होता है Don't drink and don't drive तो यहाँ पे drink करके drive गया यह तो स्टेट को drive कर रहे है और केजरीवाल कहते 2019 की election जीतने के लिए उन्हांने अपने माता के सिर की कसम खाई थी कि मैं आज के बाद शराब नहीं हाथ लगाऊंगा क्योंकि election जीतनी थी और केजरीवाल कहते बहुत बड़ी कुर्बानी करी है भगवान तबान जी ने इतनी बड़ी कुर्बानी कोई नहीं कर सकता सो सर वो तो कुर्बान हो गए मुख मंतरी बन गए और पिछले दस महीनों में हमारे पंजाब का क्या हाल हुआ सा एक national shame से मैं शुरू करना चाहूंगी क्योंके कुछी महीने पहले एक आदा महीना पहला होगा कि बाहर गए जर्मनी में हमारे पंजाब के बारे में चर्चा करने के लिए और चर्चा तो ये होके रहेगे कि लुफ्तेंजा की फ्लाइट से पहली बारी एक मुख मंतरी को अफलोड किया गया सर्थ कभी आपने सुना है इस देश में किसी मुख मंतरी को जहाज से अफलोड किया जाए सर्फ लुफ्तेंजा की फ्लाइट ने अफलोड कर दिया क्योंकि उस नशे की हालत में मुख मंतरी थे कि चड़ नी पाए अब सर इधर के हमारे मंत्री जी ने कहा था जो एवियेशन मनिस्टर है कि मैं जाज करूँगा तो जाज करके बताऊंगा लेकिन वो जाज क्यों दबा दी जरा ये भी वो बता दे और सर उस हालत में इतने अच्छे हालत में वो थे कि उन्होंने का BMW हमारे पंजाब में एक ब ड्रग स्मगल किये जाते हैं वो पूरे देश में नंबर वान पॉजिशन पंजाब में है ड्रग स्मगलिंग तो आप ये देखें कि ये ड्रग पूरे देश में जो सबसे ज्यादा राजय जो फिला रहा है ये नडी पीएस के उनके अपने ये डेटा है सर इन सबसे में य उन्हें कोने तक नशा इन्होंने पकड़ाया बढ़ाया और अपने मंद्बुक्वांतरी को फेल खरार देके उन्होंने बदला तो इस सरकार ने साज़ा मेरी कॉंस्टिंसी में लोग जाके औरते जाके बताती है नशा बेच रहा है तो पुलीस उन्हीं को मारने लग जाती ह सोसा नशों के साथ ड्राग्स के साथ लिकर के साथ आज पंजाब का ये हाल हो गया साथ कि कोई अपने आपको सुरक्षित महसूस नहीं कर रहा है कर दो आदिक के साथ अपने हो जादे लिकर को प्वादा ड्राग्स कर दो रहादे है वोग जास नहीं कर दो बदू है